नमस्कार साथियों, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी कि University Grant Commission की एक नोटिस सूचना देखिए। यहाँ पर 20/11/2018 की ये नोटिस है, UGC public notice regarding important information on distance education programme for the benefit of stock holder. यदि इसको आप क्लिक करते हैं तो एक सूचना आपको मिलता है। यहाँ पर देखिए, ये सूचना एक बार देख लीजिए कि क्या पब्लिक नोटिस निकाला हुआ है। वो कह रहा है कि सुप्रीम कोर्ट का एक आदेश है 3 नवंबर 2017 का, और उन्होंने जो भारत में डिस्टेंस एजुकेशन संचालित हो रही है विश्वविद्यालयों के द्वारा, उसके, उसके परीक्षण करने के लिए एक 3 सदस्यीय कमेटी बनाने की बात कही गई है। और उसी एवज में ये MHRD department के द्वारा 3 सदस्यीय कमेटी बनाई गई है, जिसमें से जिसकी अध्यक्षता जस्टिस रेड्डी कमेटी के नाम से ये जाना जाता है। उनके रिकमेंडेशन के बाद वो जो, जो रिकमेंडेशन कमेटी ने की है उसके अंतर्गत भारत के सभी विश्वविद्यालय को, चाहे वो सेंट्रल यूनिवर्सिटी हो, चाहे स्टेट यूनिवर्सिटी हो, चाहे प्राइवेट यूनिवर्सिटी हो, सभी यूनिवर्सिटी को यदि वहाँ पर open and distance learning course संचालित किया जाना है तो उसके लिए UGC से मान्यता लेना पड़ेगा। और यदि वो मान्यता नहीं मिला है तो वो डिस्टेंस एवं लर्निंग कोर्स संचालित नहीं कर सकता। तो इसमें लिखा हुआ है कि ये आपके जो है every year in available on UGC website. फिर दूसरा बात कर रहा है no course other than the one that find place in the list referred to above. यदि मान लीजिए जो UGC के द्वारा जारी लिस्ट के अनुसार यदि उसका नाम नहीं है तो वो distance and learning education programme संचालित नहीं कर सकता। और इसके बावजूद भी कैंडिडेट वहाँ पर एडमिशन ले लेता है तो उसके लिए खुद स्वयं जिम्मेदार होगा। ये कोई दावा नहीं किया जाएगा, बल्कि उनके सर्टिफिकेट को अमान्य घोषित कर दिया जाएगा। अब हम देखते हैं कि कौन सा विश्वविद्यालय है जो, जैसे कि आप यहाँ पर आकर देख सकते हैं कि कौन सा विश्वविद्यालय में डिस्टेंस एजुकेशन संचालित किया जा रहा है, उसकी मान्यता UGC के द्वारा दिया गया है या नहीं दिया गया है। आप डिस्टेंस एजुकेशन ब्यूरो में आप चले जाएंगे तो यहाँ पर आपको जो है रिकॉग्नाइज्ड इंफॉर्मेशन, यहाँ पर जो है important updates for stock holder, इसका भी दिया हुआ है। देखिए list of university approved for the 2008, 18 और 19 ऑनवर्ड्स।
यहाँ पर जो मान्यता दिया गया है, यदि मान लीजिए रिकॉग्नाइज इंफॉर्मेशन को हम यहाँ पर क्लिक करते हैं तो ये 3 अक्टूबर 2018 को University Grant Commission recognise to be the higher education institute for academic year 2018 and 19 and onwards the programme through the open and distance learning mode. यहाँ पर जैसे आंध्र प्रदेश में, आंध्र प्रदेश में आचार्य नागार्जुन यूनिवर्सिटी टोटल 16 नंबर्स प्रोग्राम दिए गए हैं। ये यहाँ पर जो है 27 सितंबर 2018 की स्थिति में 16 प्रोग्राम आयोजित कर सकता है। इसी प्रकार से आपका जो है श्री पद्मावती महिला विश्वविद्यालय स्टेट यूनिवर्सिटी है, उनको केवल एक बैचलर ऑफ एजुकेशन बीएड चलाने की अनुमति है, इसके अलावा और दूसरा नहीं चला सकता। इसके अलावा अरुणाचल प्रदेश में भी राजीव गांधी यूनिवर्सिटी है जो 8 कोर्स जो है open and distance learning programme के अंतर्गत करा सकती है। इस तरह से आप असम का देख सकते हैं, सभी स्टेट का सूची जो है इसमें दिया गया है, इसको देख कर जो है आप बता सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर बहुत सारे यूनिवर्सिटी है जो 2018 में उसका नाम काट दिया गया है। यदि आप open and distance learning programme कर रहे हैं, उसमें कोई डिग्री प्राप्त करना चाहते हैं और इस सूची में नाम नहीं है, तो मान के चलिए आपका सर्टिफिकेट एक कागज़ के समान ही है, उसके अलावा और कुछ नहीं है। जैसे यहाँ पर छत्तीसगढ़ की बात करें, छत्तीसगढ़ में 2018 में Pandit Sundarlal Sharma open university state, state open university है, ये आपका 11 कोर्स करा सकती है, केवल 11 कोर्स, इसके अलावा और दूसरा कोर्स नहीं करना है। यहाँ पर सीवी रमन यूनिवर्सिटी, ये प्राइवेट यूनिवर्सिटी है, केवल 24 कोर्स में ही आप एडमिशन लें तो बेहतर होगा आपके लिए। इसके अलावा आप ओपन एंड डिस्टेंस कोर्स कर रहे हैं तो आपके सर्टिफिकेट मान्य नहीं होगा। ये आपको जो है समझना है। यदि आप इसके बावजूद भी आप यदि करना चाहते हैं तो वो कोई काम का नहीं रह जाएगा। इसलिए हम इंफॉर्मेशन के तौर पर आपको बता रहे हैं कि आपका यूनिवर्सिटी का नाम इस सूची में है या नहीं, पहले देख लें और उसके बाद में वहाँ पर एडमिशन लें। साथ ही साथ जब आप किसी यूनिवर्सिटी में जाएं तो उसको पूछें कि आपको जो है 2018 में UGC के द्वारा मान्यता प्राप्त हुआ या नहीं है, और उनके पूरे सर्टिफिकेट देख लें, उनके पूरा ब्यौरा देख लें, उसके बाद ही जो है वहाँ पर आप एडमिशन लें। अन्यथा स्थिति में लोभ प्रलोभन विज्ञापन पर भरोसा न करें।
साथ ही साथ इस वेबसाइट का सहारा ले सकते हैं। उनके बातों को जो है हंड्रेड परसेंट आप विश्वास न करें, बल्कि UGC जो डिस्टेंस एजुकेशन ब्यूरो का वेबसाइट है, उस वेबसाइट में जाकर जो है आपको पहले उस यूनिवर्सिटी के बारे में पूरा डिटेल्स जानकारी लेना है कि कितने विषय में UGC ने मान्यता दे रखा है और किस विषय में मान्यता प्राप्त नहीं है, और जिस विषय में आप मान्यता प्राप्त है उसी विषय को ही आप जो है वहाँ पर सर्टिफिकेट प्राप्त कर सकते हैं, वहाँ पर एडमिशन ले सकते हैं, वहाँ पर आप जो है एग्ज़ाम दे सकते हैं। तो तभी आपके सर्टिफिकेट का कोई वैल्यू रहेगा, अन्यथा स्थिति में आपका वैल्यू नहीं रहेगा वो सर्टिफिकेट, जिस सर्टिफिकेट के माध्यम से, जिस सर्टिफिकेट को जो है उस यूनिवर्सिटी को जो है UGC के द्वारा मान्यता प्राप्त नहीं मिला है। इसलिए देख सकते हैं कि बहुत सारी university, Punjab university, state university को भी यहाँ पर सात और यहाँ पर पंद्रह, पिछले साल पंद्रह दिया गया था, इस बार सात दिया गया है। Master of business administration, master of computer application, ये लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी में जो है ये डिग्री किया जा सकता है। तो आपको जो है केवल एक इन्फॉर्मेशन के रूप में हम आपको ये जानकारी दिए। Thank you.